हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। My name is Anil Singh Rajput. I belong to Sagar, Madhya Pradesh. I have been teacher since 2014. I have been teaching maths for the last 7 years. I have also an experience to teach English, Hindi and reasoning. And I am committed teacher. I am a teacher by my choice, not by chance. तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। बहुत सारे लोग मेरे यूट्यूब थंबनेल को देखकर क्लिक किए होंगे, तो हाँ, मैं आपको आज मोटिवेट करने ज़रूर आया हूँ और ये भी मैं बताऊँगा कि यूट्यूब की असली कमाई क्या होती है और लोग किस चीज़ को आपको दिखाते हैं, तो वो भी करेंगे। और उसके बाद मैं आपको पढ़ाई भी करूँगा, आज करवाऊँगा। आज हम algebraic identities पढ़ेंगे, बीजगणितीय सर्वसमिकाएँ। तो सबसे पहले उनको याद कैसे करते हैं वो भी अप-, वो भी हम लोग जानेंगे और बहुत कुछ मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले जो लोग केवल थंबनेल को क्लिक करके मेरे इस वीडियो पर आए हैं वो रीज़न जान लें कि क्या मेरी यूट्यूब की असली कमाई है। कि, अ, इस संडे की बात है, जो संडे बीत गया है, मैं उस संडे की बात कर रहा हूँ। उस दिन मैं, मैं मार्केट सब्जी लेने गया था। जनरली मैं सब्जी लेने जाता नहीं हूँ क्योंकि मेरे फादर जाते हैं, बट वो थे नहीं तो मैं गया था। तो उस दिन क्या हुआ, मुझे एक स्टूडेंट मिला मेरा जो कि वहाँ पे सब्जी बेच रहा था। तो उसने मुझसे कहा कि सर, मैंने आपके यूट्यूब चैनल से कम से कम 10-20 घंटे पढ़ाई करी है, 50 घंटे पढ़ाई करी है, जितना भी आपने कंटेंट डाला था मैंने ए टू जेड विजिट किया है, पूरा देखा हुआ है। तो उससे मुझे ये फ़ायदा हुआ कि एग्ज़ाम में 6 क्वेश्चन बने हैं, वो, वो 6 क्वेश्चन जिस टाइप के आए थे वो टाइप आपने ऑलरेडी अपने वीडियोस में करवाए थे, तो मुझे 6 नंबर का फ़ायदा हुआ, मुझसे Maths बिल्कुल नहीं बनती। तो उसके बाद क्या हुआ, मैंने उसके यहाँ से एक किलो वन के जी टमाटर ख़रीदे, तो उसने मुझसे पैसे नहीं लिए। उसने मुझसे कहा कि सर मैंने आपसे इतने सारे घंटे पढ़े हैं, उसके लिए तो ये कुछ भी नहीं है। तो ये, ये छोटी-छोटी चीज़ें जब आपको मोटिवेट करेंगी ना, तब आप लाइफ में बहुत आगे जाओगे। Uh, when you count your small wins then you make a big victory in one day. जब आप छोटी-छोटी विंस को काउंट करते हैं तो आप बहुत बड़े मुकाम पर एक दिन पहुंचेंगे। और एक बिहार के एक स्टूडेंट से मेरी बात हो रही थी, तो उसने मुझसे कॉल पर कहा कि सर आप पेड कोर्स क्यों नहीं बेचते। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपको मोटिवेट करती हैं। तो अगर आपको लाइफ में बड़ा करना है या फिर आप कुछ भी अपने टारगेट को अचीव करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो आप छोटी-छोटी विंस को, छोटे-छोटे इंप्रूवमेंट को भी काउंट करिए ताकि आप डीमोटिवेटेड ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास शुरू करते हैं और आप एंड तक बने रहिएगा। आज मैं आपको बीजीय सर्वसमिकाएं, algebraic identities पढ़ाऊंगा और इवन मैं याद भी कर, करवाऊंगा डेफिनेटली, बस आप जुड़े रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आपके सामने आइडेंटिटी लिखी हुई है, तो पहली वाली क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस दो ए बी। आई थिंक ये सबको आती होगी। ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B. A minus B का होल स्क्वायर बराबर ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग माइनस टू ए बी। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पर बीच में माइनस लगा है तो दो ए बी के साथ माइनस आ जाता है। तीसरी सर्वसमिका हमारी है ए स्क्वायर ऋण B square, A square minus B square बराबर ए ऋण बी ए धन बी, एक बार ऋण एक बार धन, तो तीसरी वाली ये हो गई। चौथी वाली क्या है, x plus A x plus B, x plus A और एक्स प्लस बी इसको मिलाकर क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस ए धन बी कोष्टक में इंटू एक्स धन ए बी, है ना। इसका आप अंदर गुणा करोगे तो ये आ जाएगा। नेक्स्ट क्या है, ए धन बी धन सी का होल स्क्वायर बराबर ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन सी का वर्ग धन दो ए बी धन दो बी सी धन दो सी ए। ये साइक्लिक ऑर्डर चल रहा है। साइक्लिक ऑर्डर मतलब ए से बी, बी से सी। देखो ध्यान से, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस सी का वर्ग प्लस दो ए बी प्लस दो बी सी प्लस दो सी ए। उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। ए का घन धन बी का घन बराबर होता है ए प्लस बी, अगले कोष्टक में ए का वर्ग ऋण ए बी धन बी स्क्वायर। अगर प्लस वाली सर्वसमिका है तो पहले प्लस आएगा। ए का घन माइनस बी का घन बराबर होता है A minus B A square plus A B plus B square. Minus वाली सर्वसमिका है तो पहले माइनस आएगा। नेक्स्ट है ए प्लस बी का घन बराबर ए का घन धन बी का घन धन तीन ए बी और कोष्टक में ए धन बी। ये पूरी सर्वसमिका प्लस में आ रही है, ध्यान से देखो, ए का घन धन बी का घन धन तीन ए बी कोष्टक में ए धन बी। जब मैंने अंदर मल्टीप्लाई किया तो देखो ए का घन ज्यों का त्यों, बी का घन ज्यों का त्यों, थ्री ए बी का जब ए से गुणा करेंगे तो ए का ए से गुणा होगा तो तीन ए वर्ग भी हो जाएगा धन, बी का बी से गुणा होगा तो तीन ए बी वर्ग हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, ए ऋण बी का घन बराबर ए का घन माइनस बी का घन माइनस थ्री ए बी कोष्टक में ए माइनस बी। बीच में माइनस वाला माइनस लगा था तो पूरी सर्वसमिका माइनस में चल रही है, प्लस वाले में पूरा प्लस में चल रहा है। तो ए का घन माइनस बी का घन माइनस थ्री ए बी का ए से गुणा होगा तो ए का ए से गुणा हो गया तो ए वर्ग आ गया, माइनस माइनस का गुणा प्लस हो गया, थ्री ए बी का गुणा बी से हुआ तो तीन ए बी वर्ग आ गया, ठीक है। आपको बट ये वाला और ये वाला फॉर्मेट याद रखना है। नेक्स्ट है ए का घन प्लस बी का घन प्लस सी का घन minus three A B C is equal to A धन बी धन सी एक कोष्टक में, फिर साइक्लिक ऑर्डर चल रहा है, ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन सी का वर्ग minus A B minus B C minus C A. फिर से समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, इससे डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ए का घन प्लस बी का घन प्लस सी का घन minus three A B C बराबर A plus B plus C एक कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में ए वर्ग प्लस बी वर्ग प्लस सी वर्ग minus A B minus B C minus C A, ये साइक्लिक ऑर्डर चल रहा है। देखो ए, ए के बाद बी, बी के बाद सी। इसको लिखने का एक तरीका और है, यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, एक बटे दो A plus B plus C, और इस पूरे को मैंने लिखा ए ऋण बी का वर्ग धन बी ऋण सी का वर्ग धन सी ऋण ए का वर्ग। ये भी साइक्लिक ऑर्डर में चल रहा है। और एक चीज और, अगर a plus B plus C बराबर जीरो हो, मतलब इसकी जगह पर अगर मैं जीरो रख दूं तो जीरो का गुणा किसी से भी करो, zero multiply by any number, zero का किसी से भी गुणा करो जीरो हो जाता है, तो ये पूरा जीरो हो गया। अब ये तीन ए बी सी उस तरफ चला जाएगा, तो जब भी a plus B plus C बराबर जीरो होगा ना, तो ए का घन प्लस बी का घन प्लस सी का घन बराबर थ्री ए बी सी होगा। हजारों बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, आपको याद रखना है। मैंने क्या बोला, a plus B plus C बराबर मैंने जीरो रख दिया है ना, जीरो रखा तो जीरो का किसी से भी गुणा करो, जीरो का किसी से भी गुणा करो, सब जीरो हो गया। अब ये माइनस का थ्री ए बी सी जब अपनी साइड बदलेगा तो प्लस का हो जाएगा, इस तरफ तो जीरो है ना, ये जाकर प्लस का हो गया। तो ए का घन प्लस बी का घन प्लस सी का घन बराबर three A B C, A plus B plus C बराबर जीरो होगा, तो ये होगा। तो उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद। और आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो दूसरे लोगों तक शेयर करिए, और चैनल पर नए व्यूअर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much. आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।